गंतंत दीवस के सुव अफसर पर सेंड मार्गरेट सीनियर स्केंडरी स्कूल में अखिल भारती आतमवाद विरोधी मोर्चा के अध्यक्स एमेच भिट्टा ने स्कूल मेनेजमेंट के साथ धवजा रोवन करके उपस्तित लोगों और बच्चों को अजादी का मतलब बताया अपने बाकरूं ताम्मि जगाएं अपने दिलु में चैंडरिक राकरूं यानाम है अपना जहां में तढ़े हैं कहां पर हम, हमें जाना कहां, चले हैं कहां पे हम, हम से पूछे हैं ये मादरे वधन, पूई पर्थे पातर हम, एक नई सुपहा जगाए हम, सारे जहां पे हम्मत करें आगे बढ़ें अग नए रास्तों पे हम, सारी दुनिया, अपनी मादरे वधन, मादरे वर्थे वादर, मादर, मादरे वादर, मादर, माँ, तुझे सारा शागे शागे के शाग शागू हमारे देश की हालत जो है बहुत ही अच्छी है नरिंदर मोदी जी ने अतंकबाद के खलाब खुली जंग का एलान किया है और एक गोली पाकिस्तान से अगर चलती है तो सौ गोली का जवाब दिया जाता है रास्त बक्ती की बावना बंदे मातरम भारत माता की जै इसमें एक ताकत और शक्ती मिली है हमारे बच्चे अभी देखा होगा कि हम 15 मिंट बीच मिंट बोले और इतना बड़ा ज़र्बा बच्चों के अंदर मैंने देखा एक भी आवाज नहीं आई इसका मतलब क्या है बच्चे रास्त के लिए सचाई सुनना चाहते हैं बाहर निकला हर बच्चे के जबान पे यही था बंदे मातरम तो यही शक्ती ताकत है अगर सब पोलिटिकल पार्टियां हम मिलकर के सब नेता मिलकर के हर शोचल आउर्गनाइजेशन मिलकर के बच्चों के अंदर बंदे मातरम और भारत माता की जया और तरंगे जंड़े का मतलब समझाएगी तो रास्त कभी कमजोर नहीं हो सकता प्रत्म रास्त यह बच्चों को समझाना है नई जनरेशन को समझाना है आज नेताओं ने देश की हालत कर दी है ब्रम्देबाद के वोट में बाठके हमारा विदुस्तान पुरा बढ़ गया है चात में करो या वोटर में करो अभी मैंने शहीदे आदम भगत सिंग की जो सफाई सेवक थे बोच सिंग उनकी बात सुनाई उनको मा कहते थे उसने जात पात के बारे में बताया और बगत सिंग ने उनकी हातों से खाना खाया आकरी वक्त और आकर में उसने यही कहा ये नेता आज के लोग कहते ये नेता जो है ये वोट बिंग का बटवारा कराते हैं जात धर्म मजब में बाठते हैं पर बगत सिंग ने कभी जात मजब ध आले जाएंगे तो जगड़े खतम हो जाएंगे और इसके लिए लड़ाई लड़ी है और बची जिंदगी इसके लिए दिल्ली के सेंट मार्ग्रेट सीनियर सेकेंडरी स्कूल में गरतंत्र दिवस के उपलक्ष पर एक कायुक्रम का आयोजन किया गया इस कायक्रम में All India Anti-Terrorist Front की चेर्मेन मनिंदर जीज सिंग बिट्टा ने मुख्य अतिती के तौर पर शिर्कत की इस मौके पर मनिंदर जीज सिंग बिट्टा ने राष्टी ध़च फहरा कर तिरंगे को सलामी दी इस दोरान सेंट मार्गेट सीनिर सेकेंडरी स्कूल के चेर्मेन बी आर गोस्वामी, एमडी नवीन गोस्वामी, सोसाइटी के मेंबर धर्मेंदर कुमार और प्रिंसिपल रेनु जैन भी मौजूद रही वहीं इस मौके पर स्कूल के बच्चों ने देश भक्ती से जुड़ी, कई प्रस्तुतियां पेश कर कालक्रम में मौजूद सभी को देश भक्ती के रंग से सराबोर कर दिया हमें 26 जनवरी और 15 अगस शहीद आजम भगत सिंग, चुबास चंदरबोश, मंगल पांडे, इस्तफा कुल्ला खां, जल्यावाला बाग के हिंदू-मुस्लिम सिख्य साई, ये हिंदू-मुस्लिम सिख्य साईयों के खून से बना हुआ तरंगा जंडा, ये हमें एसास करात है, ये बच्चों को नई जनरेशन को एहसास कराता है, कि अपनी मातर भूमी, खून से लद्पत मातर भूमी, कितनी कुर्बानियों और शहात्तों से अदाध हुई है, लेक्चर बहुत दिये जाते हैं, 15 अगस और 26 जनवरी को बाशन बहुत दिये जाते हैं, आप सुनते भी हैं, पर इस दिन अगर हम सच बोलें, अपने दिल की बात बोलें, तो इन बच्चों पर कोई ना कोई अथर जरूर पड़ेगा